Hello dear parents and students, देखिए आज JEE ADVANCED 2022 का exam है। बहुत लोगों ने, आप लोगों ने सुन रखा होगा आईआईटी toughest exam है, बहुत सारी वेब सीरीज़ वगैरह के थ्रू भी ये फैक्ट आजकल लोगों को पता चला है। इस वीडियो में मेरा एम है कि आपको एक रियल डेटा इनसाइट मैं दूं कि कैसा है ये exam, क्या रहते हैं इसके स्टैटिस्टिक्स जो आपको समझाएंगे कि ये कितना tough है या नहीं है, आप खुद अंदाज़ा लगा पाएंगे। देखिए इस वीडियो को बनाने का मेरा जो एम है वो ये है कि उन पेरेंट्स और स्टूडेंट्स को मैं समझा सकूं इस exam के बारे में जो अभी seventh, eighth, nine, tenth, eleventh class में हैं, इस exam के लिए जो सोच रहे हैं कि आगे जाके आईआईटी की तैयारी करेंगे, तो उस exam के बारे में थोड़ी सी डेटा क्रंचिंग, कैसा है इसका toughness लेवल, क्या-क्या दिक्कतें बच्चों को आती है, कैसा वो परफॉर्म करते हैं, ये सब इस वीडियो में मैं आपके साथ आज शेयर करूंगा। देखिए वो पहले की बातें थी कि 12-13 लाख स्टूडेंट्स देते हैं और उसमें से कुछ चंद हज़ार ही सेलेक्ट होते हैं। आजकल थोड़ा सीन बदल गया है। देखिए JEE ADVANCED से पहले एक exam और होता है जेईई मेन, जिसका एक फ़िल्टर है जिसमें अच्छा परफॉर्म करने वाले बच्चे ही एडवांस दे पाते हैं। तो देखिए 2021 का डेटा मेरे पास है जो समझाता है कि लगभग 99,000 ओपन कैटेगरी के जो बच्चे टॉप थे जेईई मेन में, उनको एडवांस के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया। उसके लिए जो परसेंटाइल, परसेंटाइल लगभग आप ये समझ सकते हैं कितने बच्चों ने exam दिया था, उसमें आप कितने परसेंटेज आपसे पीछे रहे। फॉर एग्जाम्पल 87.899 परसेंटाइल दिख रही है, इसका मतलब 100 में से लगभग 87-88 बच्चे इनसे पीछे थे, तो 100 में से 12-13 जो बच्चे हैं उस तरह का ये selection ratio था ओपन कैटेगरी से। जनरल ईडब्ल्यूएस के 25,000 एक्स्ट्रा और स्टूडेंट्स लिए जिनके लिए cutoff परसेंटाइल और गिर गया। सिमिलरली ओबीसी के 67,000 एक्स्ट्रा, एससी कैटेगरी के 37,000 एक्स्ट्रा, एसटी के 18,000, पीडब्ल्यूडी के 2,200 और टोटल मिला के 2.5 लाख बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया गया कि हाँ आप आईआईटी का exam दे सकते हैं। अब उसके बाद देखिए जो बच्चे थे, आपने इनवाइट किया था 2.5 लाख बच्चों को, बट इफेक्टिवली अगर आप देखेंगे रजिस्टर किनने किया तो टोटल रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स जो आपके यहाँ पे आ रहे हैं वो टोटल रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स आ रहे हैं 1,51,000, मतलब लगभग 2.5 लाख में से 1 लाख बच्चों ने तो शॉर्टलिस्ट करने के बाद भी एडवांस का फॉर्म ही नहीं भरा, रजिस्टर ही नहीं किया कि हमें exam देना है। तो देखिए 1,51,000 बच्चों ने JEE ADVANCED के लिए रजिस्ट्रेशन कराया, उसमें से 1,41,000 बच्चे ही दोनों पेपर में दे पाए। और आईआईटी का रूल है कि दोनों exam जब तक आप नहीं देंगे, दोनों पेपर, देखिए ये एक और समस्या है, आईआईटी का exam मेंटली बड़ा टेक्सिंग होता है। यहाँ एक पेपर नहीं दो पेपर होते हैं तीन तीन घंटे के, एक 9 से 12, एक 2:30 से 5:30, मतलब पूरा दिन आपको टेस्ट किया जाता है, 6 घंटे exam हॉल में बैठाए जाते हैं। तो कई बच्चे इनमें से ऐसे होंगे जो शायद आए नहीं, या आए तो एक पेपर दे के ही वो घर चले गए, दूसरे पेपर के लिए आए नहीं। और आईआईटी में सिलेक्शन के लिए आपको दोनों पेपर में अपीयर होना ज़रूरी है। तो कुल 1,41,000 बच्चों ने दोनों पेपर दिए थे और फाइनली जो शॉर्टलिस्ट किए गए, क्वालिफिकेशन जिनको अपन कहते हैं, सीट नहीं मिली, क्वालिफिकेशन हुए 41,862 स्टूडेंट्स, जिनमें से फाइनली 16,296 स्टूडेंट्स को एडमिशन के लिए ऑफर किया गया। 16,296 स्टूडेंट्स को एडमिशन ऑफर किया गया फाइनली उन 1,41,000 के अंदर से। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए, ये जो थोड़ा आजकल रिजर्वेशन और जो सीट्स बढ़ाई हैं उसके चलते आप देखिए, केवल जनरल कैटेगरी की बात करूं, देखिए ओपन 99,000 में तो सभी आ जाते हैं, उसमें कोई भी कैटेगरी का हो, 99 is open, it is not general. उसका जो बाइफर्केशन मुझे दिख रहा है कि देखिए कुल 40,000 बच्चे थे जिन्होंने जनरल कैटेगरी से रजिस्ट्रेशन कराया था। 40,000 मतलब नॉन पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में कह रहा हूँ, उसमें से 38,000 अपीयर हुए थे दोनों exam में और उसमें से 16,878 क्वालिफाई हुए। मतलब ये चीज़ इंपॉर्टेंट देखिएगा आप, जनरल कैटेगरी से जो जेईई मेन के थ्रू एडवांस में फाइनली exam दे रहा है, 44% स्टूडेंट्स क्वालिफाइड कहला रहे हैं। ऑफर्ड तो नहीं बोलूँगा, उसमें से ऑफर्ड 6,400 को ही हुआ, बट 44% स्टूडेंट्स क्वालिफाई तो कर ही गए। तो यहाँ रेशियो बहुत हाई है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में वो 18.87% हो जाता है, ओबीसी में 24.93 हो जाता है, एससी में 33%, एसटी में 25%। तो इसका मतलब लगभग आप देखिए मोटा मोटी 25-30% तो क्वालिफाई कर ही रहे हैं जो मेन से एडवांस में जा रहे हैं। तो मेन से एडवांस में जाते हुए शायद इतना घटिया आप बोले रिजेक्शन रेशो नहीं है, और रीज़न यही है पहले ही आपने बहुत सारे बच्चे फिल्टर आउट कर दिए हैं। तो इतना तो आपको समझ आ रहा है कि यार एडवांस अब दे कौन रहा है, जो एक लेवल का exam क्लियर करके आया है। तो अब एक्सपेक्टेशन ये होता है कि वो बच्चा थोड़ा सा अच्छे से तैयार है, तो एडवांस में वो थोड़ा थोड़ा ठीक करेगा। सिलेक्शन परसेंटेज या क्वालिफिकेशन परसेंटेज भी कह रही है कि शायद ठीक कर ही रहे हैं, बढ़िया 25-30% बच्चे तो उसमें से सेलेक्ट हो ही रहे हैं। बट अब ज़रा मैं आपको बताता हूँ कि मेन से क्वालिफाई फिल्टर लगाने के बाद भी एडवांस में उनकी परफॉर्मेंस कैसी होती है, देख के आपको थोड़ा आश्चर्य भी हो सकता है। देखिए JEE ADVANCED 2021 का ये मैं डेटा ला रहा हूँ, 2020 में भी यही हाल था। लगभग 360 नंबर के टोटल पेपर थे, दोनों मिला के 180 180 मार्क्स के वो दो पेपर थे, 360 टोटल मार्क्स थे। और ये बच्चे वो हैं जो एक क्वालिफिकेशन फिल्टर क्लियर करके आए हैं। उसके बाद भी आप देखिए कॉमन रैंक लिस्ट, जिसमें सब मतलब एक तरह से जनरल रैंक लिस्ट आप कह सकते हैं, उसके लिए जो minimum percentage of aggregate marks चाहिए वो कितना है, 17.5%। तो साढ़े सत्रह परसेंट नंबर लाने पे जनरल कैटेगरी में भी आप क्वालिफाइड कहला रहे हैं। मतलब 10 में से 2 क्वेश्चन भी आप सही कर रहे हैं और गलतियां नहीं कर रहे हैं तो शायद आप आराम से सेलेक्ट हो रहे हैं। और आईआईटी का एक रूल और ये होता है, वो टोटल मार्क्स के साथ साथ ये भी चाहते हैं कि बच्चा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में कुछ कुछ तो करके आए। तो उसके लिए एक फिल्टर और इन्होंने लगा रखा है कि minimum percentage of marks in each subject पाँच पाँच परसेंट नंबर ज़रूर आने चाहिए जनरल कैटेगरी में। मतलब फिजिक्स का अगर 120 नंबर का था तो 120 का 5% 6 नंबर आपके ज़रूर आने चाहिए। सिमिलरली केमिस्ट्री में मिनिमम 6 और मैथ्स में मिनिमम 6 होने चाहिए। अगर किसी भी एक सब्जेक्ट में उस मिनिमम से कम है, भले ही एग्रीगेट आपका साढ़े सत्रह परसेंट से ज़्यादा आ गया तो भी आप सेलेक्टेड नहीं कहलाओगे। तो ये आपका हाल था। अगर कॉमन रैंक लिस्ट जनरल में आप देखिए साढ़े सत्रह परसेंट मार्क्स पे भी आप सेलेक्ट करा रहे हैं। ओबीसी और जनरल ईडब्ल्यूएस में पंद्रह पॉइंट सात पाँच परसेंट और बाकी कैटेगरीज में eight point seven five percent, और उनके लिए जो सब्जेक्ट क्वालिफिकेशन है वो ढाई ढाई परसेंट है।
मतलब 10% से भी कम मार्क्स पे बच्चा सेलेक्ट हो रहा है, क्वालिफाई हो रहा है। और उसके बाद भी कई कैटेगरी में सीट्स नहीं बचती तो वहाँ वो एक प्रिपरेटरी कोर्स और देते हैं जहाँ आई आई टीज़ एक साल आपको और इलेवन ट्वेल्थ पढ़ा के फिर एडमिशन्स ऑफर करते हैं। उसकी कट ऑफ आप देखिए मात्र दो दशमलव छः दो पाँच परसेंट, ये एक्चुअल स्टेटस 2021 का ही डेटा है, 2020 का भी यही डेटा है, मान के चलिए आप। तो देखिए जैसा मैं आपको समझा रहा था, मिनिमम फिजिक्स में या केमिस्ट्री में या बायो में छः नंबर और टोटल एग्रीगेट 63, तो 360 में से 63 नंबर आप हैं तो आप जनरल कैटेगरी में भी क्वालिफाइड कहलाएंगे। मैं ये नहीं कहूँगा आपको एडमिशन मिल जाएगा, but you would be called qualified. Similarly बाकी रिजर्वेशन कैटेगरीज में तो 31 मार्क्स पे भी आप क्वालिफाइड कहला रहे हैं। प्रिपरेटरी कोर्स में 9 मार्क्स, जिसमें minimum marks in each subject 0 भी कर दिया गया है कि candidates मिल ही नहीं पा रहे हैं। ऐसा क्या हो गया? जब जेईई मेन आपने क्लियर किया है उसके बाद आपको ये बड़ा अजीब लगेगा यार 120 में से 6 नंबर 3 नंबर मिनिमम क्वालिफिकेशन क्यों रखना पड़ रहा है। अब कैसा परफॉर्म कर रहे हैं दिख तो रही है, इसको और डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। देखिए इन सब के पीछे जो रीज़न होता है पेपर टफनेस से ज़्यादा होता है पेपर का पैटर्न। देखिए जेईई 2021 का पैटर्न, देखिए जेईई में सबसे अच्छी बात क्या होती है एडवांस में पैटर्न एग्जैक्टली हमें भी नहीं पता होता है एज अ टीचर भी, पेपर के बाद ही बच्चे हमें बताते हैं कि इस बार कैसा पेपर पैटर्न था। देखिए जो 2021 का पैटर्न था क्या था, पहले पेपर के अंदर चार क्वेश्चन जो थे वो थे मल्टीपल चॉइस। ये मल्टीपल चॉइस का मतलब यहाँ पे आप कैसे समझ सकते हैं, यहाँ पे चार ऑप्शंस थे, चार में से ओनली वन इज करेक्ट, तो आपको चार में से कोई एक ऑप्शन चुनना था। सही ऑप्शन आप चुनेंगे तो प्लस थ्री मार्क्स, गलत आपने चुन लिया तो माइनस वन, छोड़ दिया तो जीरो। ऐसे चार क्वेश्चन थे, तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व हर सब्जेक्ट में, तो ऐसे तीन सब्जेक्ट और हैं, तो ऐसे चार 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 बारह क्वेश्चन ऐसे थे जिनमें कोई एक विकल्प ही सही था। फिर numerical answer type, numerical answer type में क्या था, आंसर कोई भी न्यूमेरिकल आएगा उसको आपको न्यूमेरिकल वहाँ फीड करना था कीपैड से। जनरली यहाँ पे वो ऐसे रखते हैं कि डेसिमल के बाद दो प्लेसेस तक आपको आंसर लिखना है। छः क्वेश्चन ये न्यूमेरिकल आंसर थे जिनमें दो नंबर थे, टू मार्क्स का एक क्वेश्चन था और गलत नहीं था, नेगेटिव यहाँ पर नहीं था। इन छः क्वेश्चन में तो नेगेटिव भी नहीं थे, आप सही कर रहे हो तो सही है वरना नेगेटिव नहीं है। फिर छः क्वेश्चन आपके हर सब्जेक्ट में थे मल्टीपल सेलेक्ट। मल्टीपल सेलेक्ट का मतलब ये चार में से एक ऑप्शन भी सही हो सकता है, दो भी सही हो सकते हैं, तीन भी सही हो सकते हैं और चार भी। मैं ऑप्शन नंबर नहीं बोल रहा, टोटल बोल रहा हूँ। हो सकता है चारों के चारों ऑप्शन सही हो, हो सकता है चार में से दो ही सही हो। तो यहाँ अगर आपके चार में से तीन ऑप्शन सही है और आप तीनों सही टिक करके आए हो तो आपको आपको प्लस फोर मिलेंगे। तीन में से दो ही आपने चयन किए हैं तो आपको उन दो ऑप्शन के एक एक दो नंबर मिलेंगे। एक ही सही ऑप्शन टिक किया है तो एक नंबर मिलेगा। बट गलती से आपने एक भी गलत ऑप्शन टिक कर दिया तो यहाँ पेनल्टी तगड़ी है, माइनस टू मार्क्स। छोड़ देते हो तो कोई पेनल्टी नहीं, जीरो। तो देखिए पूरा सही करोगे तो चार नंबर और एक भी ऑप्शन गलत चुन लिया तो माइनस टू। और फिर था नॉन नेगेटिव इंटीजर, यहाँ पे भी आंसर एक सब्जेक्टिव ही था कि इंटीजर एक दो तीन चार पाँच टाइप आपका आंसर आएगा। यहाँ पे भी नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, यहाँ पे भी प्लस फोर और जीरो थे। तो देखिए दो टाइप के क्वेश्चन में नेगेटिव मार्किंग थी, दो में नहीं थी पेपर वन के अंदर।
थ्योरेटिकली अगर मैं बात करूं, अगर मान लीजिए दिन ख़राब हो, सारे ही नेगेटिव आपके पल्ले पड़ जाएं, तो पहले उन चार में माइनस चार, इन छः में माइनस बारह, तो माइनस सोलह, और तीनों सब्जेक्ट के मिला के जो यहाँ पे लोअर लिमिट का स्कोर बनता है फर्स्ट पेपर में, केवल फर्स्ट पेपर में, दिन ख़राब हो तो आप माइनस फोर्टी एट भी ला सकते हैं। तो देखिए ऑब्जेक्टिव एग्जाम ऐसे ही है, यहाँ ज़ीरो लोअर लिमिट नहीं है। देखिए पेपर वन की ही लोअर लिमिट कितनी आ रही है, minus forty eight. Similarly paper two में भी आपको इसी तरीके से सारे ऑप्शंस यहाँ पे नज़र आएंगे जैसा मैंने आपको समझाया। और यहाँ अगर मैं थियोरेटिकली बात करूँ, यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे माइनस ट्वेल्व माइनस सिक्सटीन वापस वही माइनस फोर्टी एट। ओवरऑल यहाँ लोएस्ट लिमिट क्या हो सकती है कि बहुत कचरा आप करके आओ तो माइनस नाइन्टी सिक्स। वैसे वो माइनस नाइन्टी सिक्स लाना थ्री सिक्सटी लाने से भी ज़्यादा डिफिकल्ट है, कि गलती से तो कोई गलत ऑप्शन की जगह सही ऑप्शन भी टिक हो ही सकता है। बट हाँ, ये एक रेंज है कि आप लोएस्ट मार्क्स कितने ला सकते हैं, माइनस नाइन्टी सिक्स। अब देखिए एक्चुअली बच्चे कैसा परफॉर्म करके आए, तो पूरे एक लाख इकतालीस हज़ार बच्चे जिन्होंने दोनों पेपर दिए उनके डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स आपको दे रखे हैं, उन पूरे बच्चों के कैसे मार्क्स आए। तो बड़े अच्छे से ग्राफिकल वे में इन्होंने समझाया है। आइए इसको जानने की थोड़ी कोशिश करते हैं। तो देखिए आप, जैसा मैं कह रहा था थ्योरेटिकली माइनस नाइन्टी एट पॉसिबल है, तो वहाँ तो आपको ज़ीरो के करीब ही, यहाँ तो बच्चे नहीं हैं, बट हाँ माइनस फिफ्टी के अराउंड आप देखिए अच्छे खासे आपको बॉल्स दिख रहे हैं। मतलब अंदाजन देखिए मेरे लिए थोड़ा मुश्किल तो होगा इसको जज कर पाना, बट इतना मैं समझ पा रहा हूँ कि कुछ हज़ार बच्चे तो हैं जिनके नंबर माइनस पचास से भी कम आए हैं। और ये बच्चे वो हैं जो जेईई मेन का फ़िल्टर पास करके तैयारी करके एडवांस देने आए हैं। ऐसे ही आप देखिए ज़ीरो के अराउंड आपको सोलह सौ सत्रह सौ बच्चे नज़र आ रहे हैं केवल ज़ीरो मार्क्स लाने वाले। और उसके पहले के अगर मैं देखूंगा तो देखिए कहना बड़ा मुश्किल है, बट मुझे समझ आ रहा है कुछ अच्छे खासे आठ दस हज़ार बच्चे तो मिनिमम मुझे नज़र आ ही रहे हैं जिनका स्कोर ज़ीरो से भी कम रहा ओवरऑल एक लाख इकतालीस हज़ार में से। देखिए इस ग्राफ का मैक्सिमा कहाँ बन रहा है, सबसे ज़्यादा बच्चों के जो नंबर हैं वो दो तीन नंबर के करीब ही नज़र आ रहे हैं। वैसे लगभग सत्रह सौ अट्ठारह सौ बच्चे हैं जिनके नंबर वन या टू या थ्री या फोर इस तरह के मार्क्स हैं तीन सौ साठ में। सोच के अचंभा होता है, तीन सौ साठ नंबर का पेपर और इतने सारे बच्चे नेगेटिव एक दो तीन चार नंबर ला रहे हैं। हाँ, हम सी बी एस ई का देखते हैं कि नाइनटीन नाइन्टी फाइव पे बारात निकली हुई होती है। ये देखिए परफेक्ट बेल शेप्ड कर्व आ रहा है, बल्कि ये तो और पीछे की तरफ शिफ्ट है, लोअर साइड पे बच्चों का कंसंट्रेशन ज़्यादा है। फिर देखिए जैसे जैसे हायर मार्क्स की तरफ जा रहे हैं ये बॉल्स कम होती जा रही हैं, मतलब वो जो लिमिट है वो ग्राफ में नीचे आ रही है, मतलब कम बच्चे वो स्कोर ला रहे हैं। तो उसके बाद आप देखिए 250 प्लस के बाद आपको बहुत, या 200 प्लस के बाद ही आपको बहुत कम कम बच्चे एक एक नंबर पे नज़र आएंगे। देख लीजिए ये किन की परफॉर्मेंस है, उन बच्चों की जो जेईई मेन क्वालिफाई करके आए। तो एक लाख इकतालीस हज़ार में से ऐसा मैंने कहा अच्छे खासे हज़ारों हज़ारों बच्चे तो ऐसे हैं जिनके नंबर नेगेटिव में भी आ रहे हैं। पेपर होता ही इतना टफ, मेंटली थकाने वाला है। ऐसा नहीं है बच्चे को आता नहीं है, बट वो एग्ज़ाम का प्रेशर, एग्ज़ाम का पैटर्न उससे गलतियां कराता है।
चलिए वो ग्राफ तो था उन बच्चों का जिन्होंने क्वालिफाई, जिन्होंने अपीयर हुए। अब क्वालिफाइड बच्चे, वो जो मैंने आपको कहा ना चालीस चवालीस हज़ार बच्चे जिनको क्वालिफिकेशन दिया गया, उनका हाल आप देखोगे तो देखिए ज़ीरो से कम पे तो सिलेक्शन हुआ नहीं, बट यहाँ पे भी कई सारे बच्चे आपको दिख रहे हैं जो अलग अलग कैटेगरी वाले हैं, उनको आप देखिए पचास से भी कम मार्क्स पे भी अच्छे खासे बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं। और जनरल कैटेगरी में भी देखिए जो कॉमन रैंक लिस्ट है, यहाँ पे भी आपको मैक्सिमम बच्चे इस रेंज में दिखेंगे कि हर मार्क्स पे पाँच सौ छः सौ बच्चे जो सेलेक्ट हुए हैं, वो रेंज वही पैंसठ सत्तर नंबर के करीब आ रही है। सिक्सटी थ्री क्वालिफिकेशन था तो क्वालिफिकेशन के अराउंड ही सबसे ज़्यादा बच्चे हैं। और जैसे जैसे मैं हायर मार्क्स की तरफ जा रहा हूँ आपको एक कॉन्सेंट्रेशन कम होता हुआ नज़र आ रहा है। देखिए जो क्वालिफाई हुए उनमें भी स्कोर देखिए आप, जो पीक इस ग्राफ का बन रहा है वो सिक्सटी थ्री के अराउंड आएगा। क्यों? क्योंकि वो जनरल की कट ऑफ थी, इसलिए वो पीक यहाँ नज़र आ रहा है सिलेक्टेड बच्चों का। तो सबसे ज़्यादा बच्चे जिस मार्क्स पे सिलेक्ट हुए हैं वो sixty three sixty four types marks ही नज़र आ रहे हैं। फिर देखिए अब उन बच्चों की बात करें जिनको फाइनली कॉलेज अलॉट हुआ, तो अलॉटेड बच्चों का अगर आप ग्राफ देखोगे यहाँ थोड़ा अच्छा ग्राफ दिखेगा, क्योंकि अलॉटेड मतलब फाइनली जिनको आईआईटी में एडमिशन मिला। यहाँ आपको जो पीक दिख रहा है ये पीक लगभग 108 110 नंबर के करीब यहाँ पर दिख रहा है। तो जनरली 108 110 नंबर लाने वाले बहुत सारे बच्चों को आईआईटीज़ मिला है, कम मार्क्स पे भी मिला है, वो जनरली दूसरी कैटेगरी के ज़्यादा होंगे, बट ये आपको यहाँ पे आइडिया नज़र आ रहा है। देख लीजिए कैसा स्कोर होता है। अब ज़रा मैं सब्जेक्ट वाइज बात करूँ, देखिए सबसे पहले फिजिक्स की बात कर रहा हूँ मैं। फिजिक्स में सारे बच्चों का ऑल candidates का स्कोर कैसा है, तो देखिए माइनस ट्वेंटी से नीचे माइनस ट्वेंटी फाइव थर्टी पे बहुत सारे बच्चे आपको नज़र आ रहे हैं, माइनस नाइन पे भी बहुत सारे ये दिख रहे हैं आपको। तो ज़ीरो के अराउंड तक आते आते यहाँ पे भी हज़ारों बच्चे नज़र आ रहे हैं जिनके फिजिक्स में नंबर नेगेटिव में थे। पीक इस कर्व का देखिए आप कहाँ पे बन रहा है, लगभग चार साढ़े चार हज़ार बच्चे जो नंबर ला रहे हैं वो लगभग चार नंबर के करीब है। तो पीक इस ग्राफ का चार नंबर, मतलब मेजॉरिटी जनता सबसे ज़्यादा जो नंबर बच्चे लेके आए हैं, जिस जिस मार्क्स पे सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स का कंसंट्रेशन है वो तीन चार पाँच मार्क्स ही आपको नज़र आएंगे, हायर मार्क्स पे बहुत कम नज़र आएंगे। हाँ, बट इधर भी देखिए कुछ कुछ बच्चे तो नज़र आ रहे हैं जो एटी नाइन्टी से ज़्यादा मार्क्स यहाँ पे लाए हैं। क्वालिफाइड candidates की बात करें फिजिक्स के अंदर तो देखिए इनका पीक जो बन रहा है, इनका पीक जो आपको नज़र आ रहा है वो थर्टी के अराउंड नज़र आ रहा है। तो रजिस्टर्ड सारे बच्चों का जो पीक था वो तो चार नंबर के करीब था, क्वालिफाइड वालों का हाल थोड़ा अच्छा है, उनका पीक आपको थर्टी फाइव फोर्टी मार्क्स के करीब यहाँ पर नज़र आएगा। और फाइनली जिनको अलॉट हुआ, अलॉटमेंट वालों का पीक और अच्छा नज़र आ रहा है, ये लगभग फोर्टी फाइव फिफ्टी मार्क्स के अराउंड आ रहा है। तो मान के चलिए फिजिक्स में जो पैंतालीस पचास नंबर लाए, ऐसे तो बहुत सारे बच्चों को कॉलेजेस बढ़िया मिले हैं, इवन कम मार्क्स वाले भी अलॉट हुए हैं। सिमिलरली ये कर्व्स आप केमिस्ट्री के लिए भी देखिए, अब ज़्यादा पढ़ने इसमें अब आप समझ ही चुके हैं। यहाँ पे भी देखिए आप नेगेटिव के अंदर आपको बहुत सारे बच्चे नज़र आएंगे। इस कर्व का पीक भी देखूँ तो वो कहाँ बन रहा है, अगेन अगर आप इस पीक को देखेंगे तो वही दो या तीन नंबर के अराउंड ये केमिस्ट्री का पीक है, शायद फिजिक्स से भी कचरा हाल यहाँ पर था। और यहाँ पे भी अगर क्वालिफाइड बच्चों की बात करूँ, क्वालिफाइड का पीक यहाँ पे सत्रह अट्ठारह के करीब आ रहा है, जो फिजिक्स में इससे ज़्यादा था, केमिस्ट्री में सत्रह अट्ठारह मार्क्स के अराउंड ये पीक नज़र आ रहा है।
और जो सिलेक्ट बच्चे थे जिनको अलॉट हुआ, उनका पीक यहाँ पर आप देखिए थर्टीज़ के अराउंड आ रहा है, thirty two, thirty three, thirty four marks के अराउंड ये केमिस्ट्री का पीक है। इसका मतलब केमिस्ट्री में बच्चों के स्कोर और भी कम आए थे JEE ADVANCED 2021 में। देखिए कभी फिजिक्स में ज़्यादा कम, कभी केमिस्ट्री में ज़्यादा कम, वो के कर्व्स आपको मिलेंगे, बट मोटा मोटी हाल यही रहता है। बहुत ज़्यादा नंबर लाने वाले बच्चे बहुत कम होते हैं। मैथ्स के अंदर हाल देखिए आप, यहाँ पे पीक वही चार पाँच नंबर के अराउंड है। क्वालिफाइड बच्चों का पीक आपको लगभग बीस मार्क्स के अराउंड नज़र आ रहा है और सिलेक्टेड बच्चों का पीक आपको लगभग तीस मार्क्स के अराउंड यहाँ पे नज़र आ रहा है। देखिए सब ये पब्लिकली अवेलेबल डेटा है जो आपको जेई की वेबसाइट्स पे ईजिली मिल जाता है। तो ये पूरी कहानी है कैसा बच्चे परफॉर्म करते हैं। तो देख रहे हैं आप, नेगेटिव में भी इतने सारे बच्चे नंबर लाते हैं। देखिए थोड़ा और डिटेल में आपको समझाता हूँ। जो टॉपर था 2021 में उसके मार्क्स 348 थे। भाई टॉपर तो टॉपर ही होता है। 348 मार्क्स पे फर्स्ट रैंकर था, उसके बाद 101 रैंक तक 285 मार्क्स रहे। देखिए आप कितना ज़बरदस्त डिप आपको यहाँ देखने को मिलेगा। 348 से 285, मतलब लगभग अगर मैं देखूँ साठ पैंसठ नंबर का डिप आ गया फर्स्ट से 101 के अंदर ही, मतलब 20% मार्क्स के अराउंड, सत्रह अठारह परसेंट मार्क्स के अराउंड बेसिकली आप कह सकते हैं। देखिए मैं बच्चों को हमेशा कहता हूँ टॉपर मत बनो, भले ही टॉपर के आधे नंबर ले आओ तो भी आपका काम चलता है। तो देखिए three forty eight, three forty eight का अगर मैं आधा करता हूँ तो वो होता है लगभग 174, और 174 मार्क्स के अराउंड अगर आप इस ग्राफ में देखेंगे तो लगभग ढाई हज़ार या छब्बीस सौ रैंक, सत्ताईस सौ रैंक आ रही है। छब्बीस सौ सत्ताईस सौ रैंक पे भी आई आई टीज़ में ठीक ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। देखिए जो टॉपर है उससे आधे नंबर लाने पे भी आप ठीक ठाक आई आई टी में बढ़िया सिलेक्शन लेके जा सकते हैं। ये सिचुएशन है। देखिए आप 1000 रैंक आते आते 212 नंबर रह जाते हैं 348 के, 2500 रैंक तक एक सौ छिहत्तर रह जाते हैं, 5000 रैंक तक अगर आप देखोगे तो 145 ही रह जाते हैं। फिर अगर ऐसे ही मैं डेटा इसको क्रंच करूं, देखिए नेक्स्ट पेज पे आते हैं इस रिपोर्ट के, 10,000 रैंक तक 113 नंबर आ जाते हैं। 10,000 रैंक इतने सारे बच्चों में ऑल इंडिया लेवल पे लाने के लिए भी 113, 360 में से, ये 33% से, मतलब तीन में से कोई एक क्वेश्चन भी आप सही करो, गलतियां ना करो तो भी आप 10,000 रैंक में जनरल कैटेगरी में आएंगे और आपको कोई रिजर्वेशन बेनिफिट है तो शायद इसके ऊपर आपको बहुत अच्छे कॉल भी। तो ये होता है इसका टफनेस लेवल। ये डेटा लगभग रहता है। अब 2020 का भी मैं डेटा अगर आपको दिखाऊंगा, it would be something like that only. ठीक है, जेई वाले बहुत डिटेल्ड रिपोर्ट देते हैं। देखिए क्वेश्चन वाइज रिपोर्ट दे रखी है, किस क्वेश्चन के अंदर बच्चों ने क्या किया था, कितने बच्चों ने अटेम्प्ट किया, कितनों ने सही किया, कितनों ने गलत किया। तो आपको दिखेगा कुछ कुछ क्वेश्चन आपको यहाँ ऐसे भी दिखेंगे जिसमें 18% बच्चे से ज़्यादा गलत कर रहे हैं, 16-17% छोड़ रहे हैं और मात्र 2% 1% यहाँ पे बच्चे सही कर रहे हैं। ये डिटेल देखेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन है। इवन पेपर टू का मैं आपको दिखाऊंगा, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो 1% बच्चे भी सही नहीं कर पाते हैं। तो कोई क्वेश्चन आते ही इतने difficult है यहाँ पे, difficult या बोल नए होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए क्या होता है, इतना बुरा हाल हो क्यों रहा है। देखिए इन इतने कम मार्क्स का जो रीज़न है मैं फिर आपको बताता हूँ। देखिए होता क्या, पेपर एक तो डेफिनेटली नया होता है। JEE ADVANCED के अंदर मोस्टली जो क्वेश्चंस होते हैं वो ऐसे होते हैं जो कहीं देखे दिखाए नहीं होते। हर बार बिल्कुल नए फ्रेश क्वेश्चंस बनते हैं, कई बार तो कॉन्सेप्ट्स भी फ्रेश बनते हैं कि डेटा छोड़िए, उस तरह का क्वेश्चन टीचर ने भी नहीं देखा होता, तो बच्चों के लिए तो बहुत समस्या आ ही जाती है। एक और रीज़न क्या होता है, एडवांस क्योंकि इतना टफ एग्जाम है, तैयारी भी बहुत तरीके से, मतलब बहुत ज़्यादा टफनेस लेवल से होती है, टेस्ट भी इंस्टीट्यूट्स को ऐसे लेने पड़ते हैं, पढ़ाते हुए भी कंसेप्ट बहुत डिटेल में, टफ वे में, टफ कंसेप्ट्स को भी समझाना पड़ता है। तो देखिए होता क्या है, जब बच्चा तैयारी आईआईटी की करता है, क्योंकि नाइन टेन तक अब बेस इतना स्ट्रॉन्ग रहता भी नहीं है, बच्चे उस तरह से मोटिवेटेड या उतनी मेहनत किए हुए आते सब नहीं है। जब बच्चा आता है, क्वेश्चंस करता है, क्वेश्चंस करने में जोर आने लगता है, उसको टेन क्वेश्चंस की डीपी भी मिलती है, उससे दो क्वेश्चन भी सॉल्व नहीं होते, थोड़े दिन तो वो प्रयास करता है, बट धीरे धीरे उस प्रेशर के अंदर आजकल के ऐसे बच्चे हैं वो अब लोड लेना बड़ा मुश्किल रहता है। वो या तो नेट पे आपके सोल्यूशन ढूंढते हैं, थोड़े दिन बाद वो भी बंद कर देते हैं। उस प्रेशर का हाल ये होता है जब टेस्ट बार बार देते हैं, बार बार नंबर कम आता है, पढ़ना ही छोड़ देता है। मोस्टली बच्चों को मैंने देखा है इलेवेंथ के हाफ पार्ट के बाद आते आते बहुत सारे जने गिव अप मार देते हैं, और ट्वेल्थ तक आते आते तो अच्छे अच्छे गिव अप दे देते हैं। इस टफनेस के चक्कर में हो क्या रहा है, बच्चा पढ़ना ही छोड़ देता है, और उस कारण से जेईई मेन में भी स्कोर्स कम आते हैं और एडवांस में तो फिर आपको हाल नज़र आ ही रहा है। और एडवांस में इतने बुरे हाल का एक रीज़न ये भी है कि जो दूसरे रिजर्वेशन कैटेगरी के स्टूडेंट्स को एक रिलैक्स क्राइटेरिया पे आप एंट्री तो देते हैं, बट पेपर तो रिलैक्स उनके लिए भी नहीं है, तो पेपर पे हाल तो सबका ख़राब हो ही जाता है। इसीलिए मैं आजकल बच्चों को कहता हूँ कि आप अपनी प्रिपरेशन को चेक कीजिए। शुरुआत के अगर महीने भर में आपको समझ आ रहा है एडवांस इतना आसान नहीं रहेगा, तो आप अपनी प्रिपरेशन थोड़ी सी लोअर लेवल तक करिए, ऐसे क्वेश्चंस करिए, नीट या जेईई मेन के क्वेश्चन ज़्यादा आप कीजिए, जिससे आपको पढ़ने का मोटिवेशन तो रहे। आप पढ़ना ही छोड़ दोगे तो फिर क्या जेईई मेन और क्या बिटसैट कहीं आप नहीं कर पाएंगे। इसीलिए मैं कहता हूँ बहुत रियलिस्टिक रहिए। एडवांस अगर आपको टफ लगता है तो आप उस इतने अलग अलग वैरायटी के क्वेश्चन की जगह सिंपल स्ट्रेट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ही करिए। जो पी वाई क्यूज दूसरे एग्जाम्स के होते हैं, वी आई टी के, बिट्स के, जेईई मेन के, इवन नीट के, उन पी वाई क्यूज़ के साथ ही आप ज़्यादा कीजिए। बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चंस को पढ़ने का फिर लॉजिक नहीं बचता। देखिए एडवांस मांगता है बहुत तगड़ी तैयारी, वो पूरी दो साल की तपस्या ही होती है। अगर वो तपस्या आप नहीं करोगे और उस चक्कर के अंदर वो दो तीन महीने बाद गिव अप मार दोगे तो देखिए यही नतीजा निकलता है। तो अब बड़ा अजीब सा लगता है बच्चों को समझाना, मतलब आप सोचिए आप किसी बच्चे को पढ़ा रहे हैं और अगर वो नेगेटिव में फाइनली स्कोर लेके आए, पेरेंट को इंस्टीट्यूट भी क्या समझाए। अब दिक्कत ये नहीं है कि उस बच्चे को नेगेटिव जितनी आते थे, बट दिक्कत यही है उसने मन मन हार गया, प्लस पेपर भी ऐसा है, पेपर वन थोड़ा बिगड़ गया तो पेपर टू में तो बच्चों की वैसी हिम्मत जवाब दे जाती है, दिन के ढाई तीन बज जाते हैं और वो बच्चे अटेम्प्ट मारते मारते वो प्लस की जगह हर जगह नेगेटिव ही होता जाता है। अगेन मैं जब भी बच्चे तैयारी करते हैं पेरेंट्स को भी कह रहा हूँ कि अनड्यू एक्सपेक्टेशन नहीं डालें। आप देख लीजिए कि भाई आप किस लेवल पे बच्चे को परफॉर्म कराना है। कई बार ऐसा भी होता है कि अगर आपको टफनेस लग रही है आप एक जेईई मेन लेवल तक ही पढ़िए और हो सकता है कॉन्फिडेंस गेन करते ही वापस से डेढ़ दो महीने बाद अपनी प्रिपरेशन को उधर स्विच ऑफ आप कर सकते हैं। ये कॉन्फिडेंस का सारा खेल है। कॉन्फिडेंस अगर बच्चा नहीं रखेगा, कुछ मार्क्स उसके नहीं आ रहे होंगे तो दो साल कैसे पढ़ेगा आप सोचिए। हर बार टेस्ट में ही नंबर नहीं आ रहे तो फिर कैसे खुद को मोटिवेट करेगा, पढ़ने की इच्छा कहाँ से लाएगा। तो इसीलिए तैयारी ऐसी करिए उस लेवल पे जहाँ तक आप उसी तरह के क्वेश्चन करिए कि एटलीस्ट कुछ क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो रहे हो। देखिए नीट जैसे एग्जाम में बेनिफिट होता है, पेपर इतना टफ नहीं होता तो बच्चा दो साल तैयारी तो कर लेता है, तो ये नहीं सिलेक्ट हो जाएगा। देखिए सेलेक्ट तो अब जितनी सीट्स हैं उतने ही होंगे, एटलीस्ट बच्चे को कुछ क्वेश्चन होते हुए तो नज़र आते हैं। यहाँ दिक्कत ये होती है कि अगर ढंग से एडवांस लेवल पे इंस्टीट्यूट पढ़ा रहा है तो इलेवेंथ के पंद्रह बीस दिन बाद से ही आपकी हालत ख़राब होने लग जाएगी। इसीलिए मोस्टली कई इंस्टीट्यूट भी वो jee advanced के नाम पे भी बहुत ईजी चीज़ ही पढ़ाते हैं, उसको मैं गलत भी नहीं बोलूँगा। तो एटलीस्ट बच्चा पढ़े तो सही यार, पढ़ेगा ही नहीं तो फिर परफॉर्म कैसे करेगा। देखिए ये इसकी पूरी कहानी है। तो जब भी आप jee ki tayari के लिए सोच रहे हैं एडवांस में जाने के लिए, तो ये भी ध्यान रखिएगा ये एक्चुअल फैक्ट है। ऐसा नहीं है ये बच्चे थोड़े ख़राब थे या आप इनसे बहुत अच्छे होंगे, बेटा वो प्रिपरेशन ही ऐसी है कि अगर आप बहुत अच्छे से उसको निभा नहीं पाएंगे तो वो प्रिपरेशन में आप फिर ख़राब, मतलब थोड़ा कम परफॉर्म नहीं करते, वो डिज़ास्ट्रस परफॉर्म करते हैं, क्योंकि मेंटल गेम है, कॉन्फिडेंस थोड़ा भी शेकअप हुआ फिर पेपर आपको पूरा झकझोर देता है, पूरा निचोड़ देता है। तो ये थी बात। और भी इससे रिलेटेड आपको कुछ भी और जानकारी चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसको लिखें। वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you. और जो आज एग्जाम दे रहे हैं, ऑल द बेस्ट।